नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में sjvn स्टॉक को डिस्कस करेंगे जो थर्मल पावर जनरेटिंग कंपनी है, गवर्नमेंट की पीएसयू है और इसने अपने Q4 के नंबर्स डिक्लेयर करे। और नंबर्स को अगर आप देखेंगे तो रेवेन्यू तो थोड़ा वीक रहा है, लेकिन जो कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी रही वो काफ़ी बेहतर रही है। साथ में कंपनी ने इंडियन ऑयल के साथ कोलैब करा है। तो सभी पॉइंट्स को समझिए, इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहे तो अकाउंट ओपन कर लेंगे। सबसे पहले यहाँ मैं अगर इसके Q4 के नंबर्स को दिखाऊं तो आप समझेंगे कि कंपनी की रेवेन्यू थोड़ी बहुत डाउन हुई है 4.1 परसेंट की, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी 17 करोड़ से 61 करोड़ हुआ है। मार्जिन वीक रहे, इबिटा वीक रहे। अब मैं इस नंबर्स को थोड़ा आपको इन डेप्थ में समझाऊं तो यहाँ आएंगे और ये नंबर्स लैख में हैं और लैख में अगर करोड़, लैख के नंबर्स को अगर करोड़ में करने होते हैं तो सिंपली जो टू डिजिट है उसको हटा देंगे, यानी कंपनी की रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 482 करोड़ का रहा है और टोटल इनकम कंपनी ने 573 करोड़ के नंबर्स डिक्लेयर करे। जो यहाँ देखेंगे ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पे नंबर्स काफ़ी वीक रहे, लेकिन कंपनी के जो एक्सपेंसेस रहे वो काफ़ी हायर एक्सपेंसेस रहा। उसके साथ ही एम्प्लॉय बेनिफिट देखेंगे तो उसमें काफ़ी कंपनी ने खर्चे करे हैं, फाइनेंशियल कॉस्ट वो थोड़ा बहुत बढ़ते हुए दिखा है, लेकिन इस समय जो कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी रही है यहाँ देखेंगे तो कंपनी ने 61 करोड़ के प्रॉफिट डिक्लेयर करे, जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे लगभग 300 परसेंट के ऊपर का गेन है, जबकि पिछले क्वार्टर कंपनी ने 138 करोड़ के नंबर्स डिक्लेयर करे थे, क्योंकि अदर इनकम जो है लास्ट क्वार्टर कंपनी को आते हुए दिखा था। इसके साथ ही 65 पैसे के कंपनी ने डिविडेंड भी डिक्लेयर करा है और इस समय कंपनी ने यहाँ देखेंगे रेवेन्यू ड्रॉप 4 परसेंट और मार्जिन भी 50 परसेंट के नीचे रहा और इंडियन ऑयल के साथ कंपनी ने ज्वाइंट वेंचर डिक्लेयर करा है, जो कि हमने पहले ही आपको कहा कंपनी ने इंडियन ऑयल के साथ ज्वाइंट वेंचर करा है। और इस ज्वाइंट वेंचर का जो रीजन है वो यहाँ देखेंगे तो सबसे पहले इसके डिविडेंड को देखेंगे, जो कंपनी ने 0.65 परसेंट डिविडेंड डिक्लेयर करा है और ये ज्वाइंट वेंचर इंडियन ऑयल के साथ इसीलिए करा है क्योंकि रिन्यूएबल प्रोजेक्ट कंपनी डेवलप करेगी इंडियन ऑयल को and other new technology based project. The joint venture formation is subject to approval from the Ministry of Power, the NITI Aayog and the Department of Investment and Public Assets Management. तो इसके लिए कंपनी ने ज्वाइंट वेंचर भी करे। आ, ये स्टॉक टेक्निकली तो बड़ा आउट परफॉर्मर रहा है, पिछले देखेंगे तो लगभग 2030 के प्राइस से स्टॉक ने लगभग 400 परसेंट के रिटर्न दिए। इवन मंथली टाइम फ्रेम पर भी देखेंगे तो थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग तो ऊपर के प्राइस से दिखी, ऊपर का प्राइस इन द सेंस की 170 से स्टॉक लगभग लगभग 100 गिरा, लेकिन यहाँ से जिस प्रकार की रिकवरी रही है वो काफ़ी आउट परफॉर्मिंग रहा है। और टेक्निकली जब तक वन वन थर्टी के नीचे की वीकली क्लोजिंग ना हो, I don't think so कि बड़े डाउनफॉल दिखेंगे। अगर मैं आपको इस स्टॉक के वीकली टाइम फ्रेम को दिखाऊं तो अभी भी स्टॉक के ट्रेंड जो है हायर ट्रेंड में ही दिख रहा है। और अगर ये स्टॉक में मुझे लगता है कि 122 के नीचे ही मुझे लगता है कि आपने एग्जिट करना चाहिए, यहाँ से ही निगेटिव होगा, अदरवाइज ये अगेन एक कंसोलिडेट को ब्रेकआउट कर रहा है, तो पोटेंशियली ये स्टॉक 172 और 200 प्लस तक के लेवल्स दिख सकते हैं।